हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को Supriya education hub YouTube channel पर स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या होगा, देखिए आज के वीडियो में हम लोग chemistry सब्सिडरी का क्वेश्चन बैंक पार्ट वन के लिए आज से सॉल्व करना स्टार्ट करने वाले हैं। हम लोग 2020 से स्टार्ट करेंगे, फिर 2019, फिर 2018, फिर 2017, फिर 2016, फिर 2015, सभी ईयर के क्वेश्चन बैंक को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग chemistry सब्सिडरी का क्वेश्चन बैंक सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं सबसे पहला नंबर क्वेश्चन क्या है। चलिए मैं आप लोगों को आपका क्वेश्चन बैंक दिखा दूं। देखिए ये आप लोगों का क्वेश्चन बैंक है, ओके। और ये देख सकते हैं दो ट्वेंटी ट्वेंटी एग्जाम का हम लोग देख रहे हैं। और हम लोग किस यूनिवर्सिटी का क्वेश्चन बैंक सॉल्व कर रहे हैं, तो हम लोग बिहार यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन बैंक को सॉल्व कर रहे हैं। तो बिहार यूनिवर्सिटी के chemistry सब्सिडरी का क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर ए प्रूफ है। चलिए हम लोग इसको अच्छे से समझेंगे, फिर हम लोग दूसरा क्वेश्चन भी प्रूफ ही करना है। तो चलिए हम लोग दोनों क्वेश्चनों को बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रुप वन के ग्रुप ए के कोशिश करूंगी मैं पूरा ग्रुप ए कंप्लीट करवाऊँ, लेकिन देखिए जहाँ तक हो पाता है वहाँ तक करवाते हैं। चलिए देखिए क्या लिखिएगा, पहला का ए का सॉल्यूशन। अगर आप लोगों के पास क्वेश्चन बैंक नहीं है तो कोई बात नहीं, टेंशन लेने की कोई बात ही नहीं है। कहीं भी किसी प्रकार की कोई भी टेंशन होती है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बोल दीजिएगा, मैं आप लोगों के टेंशन को दूर कर दूंगी। क्या देखिए, find out the expression for the work done is isothermal reversible expansion for an ideal gas. तो आप लोगों को वर्क डन निकालना है, ओके। आप लोगों को वर्क डन पता करना है किस टाइप का प्रोसेस है। तो आप लोगों का जो प्रोसेस है वो प्रोसेस है isothermal, isothermal reversible, okay, isothermal reversible expansion है। तो आइसोथर्मल मतलब क्या होता है, आइसोथर्मल देखिए थर्म मतलब आप लोगों को यहाँ से कुछ कुछ पता चला होगा, टेम्परेचर के बारे में कुछ बातें की जा रही है, ओके। चलिए तो आइसोथर्मल थर्म मतलब कुछ टेम्परेचर के बारे में बात कर रही है, और आइसो मतलब आप लोगों का क्या होता है, आइसो मतलब होता है सेम। तो आइसोथर्मल मतलब जब कांस्टेंट टेम्परेचर होता है ना, तो उस टाइम में रिवर्सिबल एक्सपेंशन के लिए वर्क डन का क्या फॉर्मूला होता है। तो देखिए मैं आप लोगों को एक वर्क डन का जनरल फार्मूला बताती हूँ, जो कोई भी आप लोगों का प्रोसेस हो, आइसोथर्मल हो, आइसोकोरिक हो, आइसोबारिक हो, कोई भी प्रोसेस हो, तो आप लोग कौन सा फार्मूला लगाते हैं, तो आप लोग लगाते हैं P external into delta V, okay, या फिर D V, okay, P external into D V. आप लोग यही फार्मूला लगा के आप लोग किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। Work done equal to minus of P external D V, आप लोग फार्मूला यूज करते हैं, ओके। और ये जो वॉल्यूम लेते हैं, इनिशियल वॉल्यूम मान लीजिए वी वन है और फाइनल वॉल्यूम जो है वो आप लोग वी टू मान सकते हैं। तो चलिए आप लोगों को किसके लिए पूछ रहा है, आइडियल गैस के लिए, ओके। तो आइडियल गैस तो आप लोगों को पता होगा क्या होता है। देखिए प्रूफ मैं समझा रही हूँ ना, तो प्रूफ पे ध्यान दीजिए। आइडियल गैस क्या होता है, आइडियल गैस का equation P V equal to N R T. अगर एन हम लोग वन लेते हैं तो P V equal to R T हो जाएगा, ओके।
तो देखिए यहाँ क्या है, देखिए यहाँ पे आप लोग को इंटीग्रेट जो करना है वो भी के टर्म में है और यहाँ आप लोगों का पी है, तो आप लोगों को प्रेशर को है ना वॉल्यूम के टर्म में लिखना होगा। तो चलिए लिखिए, अगर अब मैं आप लोगों से यहाँ से पी का फॉर्मूला पूछूँ तो आप लोग क्या लिखिएगा, एन आर टी अपॉन we. तो चलिए हम लोग लिखते हैं, ध्यान से समझिए क्वेश्चन को। तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, पी एक्सटर्नल के जगह पे हम लोग लिखेंगे N R T upon V और यहाँ पे आ जाएगा डी वी, और ये इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक करेंगे, वी वन से लेके वी टू तक। और एन देखिए एक नंबर ऑफ मोल जो कि कांस्टेंट टर्म है, आर भी एक गैस कांस्टेंट है, और टेम्परेचर भी यहाँ कौन सा प्रोसेस है, आइसोथर्मल प्रोसेस है। आइसोथर्मल प्रोसेस में आप लोगों का टेम्परेचर जो होता है वो कांस्टेंट रहता है, मतलब सेम रहता है। तो हम लोग माइनस एन आर टी जो है वो बाहर निकलेगा और यहाँ बचेगा वी वन से वी टू, और यहाँ क्या है one by V D V. और वन बाई वी का इंटीग्रेशन क्या होता है, अगर आप सभी को पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो ध्यान दे दीजिए क्या होता है। वन बाई वी का इंटीग्रेशन होता है जो लॉग we होता है, तो आप लोगों का क्या हो जाएगा, माइनस एन आर टी पहले से है और यहाँ से क्या आ जाएगा लॉग वी, और यहाँ पे जो है ना ये वी वन से लेके वी टू तक है। देखिए वन बाई वी को इंटीग्रेट करते हैं तो हम लोगों का जो लॉग आता है ना उसका बेस होता है ई, लेकिन हम लोग जैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हम लोग बेस टेन पे सॉल्व करते हैं। तो हम लोग को जो बेस ई है ना उससे हम लोग को बेस टेन में कैसे चेंज करना होता है ये भी मैं आप लोग को सिखाती हूँ, पहले यहाँ तक देख लीजिए। तो यहाँ पे आप लोगों का क्या हो जाएगा, minus N R T log V two minus log V one. और मैं आप लोग का लॉग का एक प्रॉपर्टीज बताती हूँ, क्या प्रॉपर्टीज है ध्यान दीजिए। यहाँ पे प्रॉपर्टीज लिख लीजिए, log of A minus log of B जो होता है ना वो बराबर होता है log of A divided by B के। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिखेंगे, minus N R T log base E है और V two upon V one है। ओके, समझ में आया। हम लोग log A minus log B को लॉग ए बाई बी लिख सकते हैं, ये लॉग का प्रॉपर्टीज है। चलिए आगे देखिए, जैसा कि यहाँ पे बेस ई है और हम लोगों को चेंज करना है बेस टेन में, तो जब भी हम लोगों को बेस ई से बेस टेन में चेंज करना होता है तो हम लोगों को मल्टीप्लाई करना होता है two point three zero three से। तो हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे two point three zero three N R T log of base ten V two upon V one हो जाएगा। ओके, यहाँ तक समझ गए। चलिए ये तो एक ये फॉर्मूला हुआ, और इसको हम लोग किस टाइप से लिख सकते हैं ये ध्यान दीजिए। देखिए हम लोग का क्या है, आइसोथर्मल प्रोसेस था, आइसोथर्मल प्रोसेस था ना, मतलब ये कांस्टेंट टेम्परेचर था। तो अगर आप लोगों को पता होगा तो कांस्टेंट टेम्परेचर पे क्या होता है, कांस्टेंट टेम्परेचर पे है ना वह वी जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वी के, जो कि आप लोग बॉयल्स लॉ में भी पढ़े होंगे। ओके, तो अगर पी जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है वी के, मतलब पी भी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, कांस्टेंट के है, मतलब पी वन वी वन जो है वो बराबर है वी टू वी टू के। तो हम लोग यहाँ से V one upon V two V two upon V one निकालते हैं। ओके, यहाँ पे V two upon V one है तो V two upon V one जो है वो बराबर हो जाएगा P one upon P two के। ओके, यहाँ पे जो मैं आप लोगों को रिजल्ट समझा रही हूँ इसको ध्यान दीजिए। Okay, V two upon V one जो है वो बराबर हो जाएगा P one upon P two के। तो आप लोग यहाँ पे क्या लिखिएगा, तो आप लोग यहाँ पे लिखिएगा देखिए minus two point three zero three N R T log of base ten, और यहाँ V two upon V one के जगह पे क्या लिख सकते हैं P one upon P two, क्योंकि आइसोथर्मल प्रोसेस है मतलब कांस्टेंट टेम्परेचर है, कांस्टेंट टेम्परेचर पे हम लोग का बॉयल्स लॉ होता है जो कि पी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है वी के, तो P V P one V one equal to P two V two हम लोग लिख सकते हैं, इस रिलेशन से ये लिख लिए। ओके, तो आप लोगों को एक टाइप ये लिख सकते हैं। ओके, एक टाइप ये है, एक टाइप ये है, एक टाइप ये है, मतलब ये सभी जो है ना, ये सभी आप लोगों का किसका फॉर्मूला है, work done in reversible expansion isothermal में। ओके, तो और हम लोग क्या लिख सकते हैं, और हम लोग इसको लिख सकते हैं माइनस, यहाँ पे सीधे ये भी लिख सकते हैं minus N R T log of base E P one upon P two. चलिए ये लिख सकते हैं। और देखिए और क्या लिख सकते हैं, मैं आप लोग को एक क्या बताई हूँ, P V equal to N R T. हम लोग को P V equal to N R T क्या है, आइडियल गैस है, आइडियल गैस का इक्वेशन है। क्या है आइडियल गैस का equation, P V equal to N R T, ये आइडियल गैस का इक्वेशन है, आप सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से पता होगा, अगर नहीं भी पता है तो जान लीजिए। ओके, तो हम लोग है ना एन आर टी के जगह पे हम लोग पी वी भी लिख सकते हैं। Okay, P one V one भी लिख सकते हैं और पी टू वी टू भी लिख सकते हैं। तो आप लोग उस टाइप से भी आप लोग इसको चेंज कर सकते हैं। तो हम लोग का पहला नंबर क्वेश्चन क्या था देख लीजिए आप लोग। हम लोगों को बताना था find out for the expression for the work done is isothermal reversible expansion of an ideal gas. Okay, तो हम लोग आप लोगों को बता दी, मैं आप लोगों को बता दी वर्क डन का फॉर्मूला क्या आता है। वर्क डन का फॉर्मूला आप लोग याद भी कर लीजिए क्या है, अभी डिराइव किए होंगे खुद मेरे साथ तो आप सभी को याद ही होगा, अगर नहीं भी याद है तो याद कर लीजिए minus two point three zero three N R T log of V two upon V one. Okay, ये हम लोग का क्या है, वर्क डन का फॉर्मूला है, किसके लिए, आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपेंशन के लिए। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर ए आप लोग प्रूफ कर लिए और आई थिंक आप लोग को समझ में भी आया होगा। करना कुछ नहीं था, ये एक वर्क डन का जनरल फॉर्मूला है जो कि सभी के लिए वैलिड है। ओके, ये आइस मतलब कि ये तो आइसोथर्मल के लिए पूछा और कुछ के लिए ही पूछेगा, तो हम लोग स्टार्टिंग यहीं से करेंगे। ये वर्क डन का हम लोग का जनरल फॉर्मूला है, P external into D V, V one से लेके वी टू तक। बस पी का P V equal to N R T, तो पी को हम लोग वी के फॉर्म में रखें क्योंकि यहाँ पे वी है, तो इंटीग्रेट करने के लिए इसको वी के टर्म में आना चाहिए। बस हम लोग उसको किए हैं और हम लोग अच्छे से इंटीग्रेट किए हैं और हम लोग क्वेश्चन को कर लिए हैं सॉल्व। चलिए अब देखिए question number option number B का कैसे सॉल्व करना है।
देखिए बी में क्या बोल रहा है, जस्ट वेट, पेशेंस बना के रखिएगा और वीडियो को मैक्सिमम टू मैक्सिमम शेयर कीजिएगा तो आप लोगों को यहाँ पर सब कुछ देखने को मिलेंगे। लेकिन आप लोगों को बस क्या करना होगा, वीडियो को कम से कम आप लोग जैसे वीडियो देख रहे हैं ना, तो आप लोगों के पास दोस्त तो जरूर होंगे, तो अपने पांच दोस्त को जरूर बताइएगा यहाँ पे क्वेश्चन बैंक का सॉल्यूशन मिलता है और सभी लोग आइएगा और सॉल्व कीजिएगा, मतलब कि जो भी मैं आप लोगों को बता रही हूँ। और हाँ, एक रिक्वेस्ट है, वीडियो में जो भी एडवर्टाइजमेंट आएगा, कभी भी मेरा कोई भी वीडियो हो ना, वीडियो आएगा तो उसको क्लिक करके जरूर देख लीजिएगा। और स्किप ऐड स्किप जो ऑप्शन आता है स्किप को ऐड करने का, उसको बस क्लिक मत कीजिएगा। एक रिक्वेस्ट मेरे तरफ से, आप एक बात मेरा मान लीजिए, उसके बाद आप लोग का कोई भी बात हो तो कमेंट सेक्शन में बोलिएगा, मैं आप लोग का सभी बात मान लूँगी। ओके, चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर बी क्या है, define molar heat capacity. Molar heat capacity को डिफाइन करना है और आप लोगों को प्रूफ करना है सीपी माइनस सीवी जो है वो आर के बराबर होता है। CP minus CV equal to R जो होता है इसको हम लोग मेयर्स रिलेशन के नाम से भी जानते हैं। तो पहले हम लोग मोलर हीट कैपेसिटी का डिफिनेशन क्या है, डिफिनेशन लिखेंगे, उसके बाद हम लोग इसको डिराइव करेंगे। ओके, चलिए आप सभी molar heat, molar heat capacity का आप लोग क्या कीजिएगा, आप लोग लिखिएगा डिफिनेशन। लिखिए the molar heat capacity is the amount of energy, the molar, the molar heat capacity, the molar heat capacity is the, the molar heat capacity is the amount of, amount of energy, amount of energy required to, required to, required to raise the temperature of a, required to raise the temperature of one mole of a substance, temperature of one mole of substance by one degree. Okay, just wait. The molar heat capacity is the amount of energy required to raise the temperature of one mole of substance by one degree. By one degree. इसका एसआई यूनिट भी लिख दीजिएगा। Its SI unit is, its SI unit, इसका एसआई यूनिट क्या होता है, जूल पर मोल केल्विन। तो क्या हो गया, देखिए आप लोग तो मोलर हीट कैपेसिटी का डेफिनेशन लिखना है, तो ये एक the molar heat capacity is the amount of energy, amount of energy required to raise the temperature of one mole, one mole by a one degree. Okay, kelvin का डिग्री होता है। तो ये आप लोगों को इसका इसका एसआई यूनिट भी याद रखिएगा मोलर हीट कैपेसिटी का। अब हम लोग को प्रूफ करना है सीपी माइनस सीवी जो है ना वो आर के बराबर होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पहले निकालेंगे क्या निकालेंगे हम लोग, हम लोग निकालेंगे heat capacity at constant temperature, फिर हम लोग निकालेंगे heat capacity, heat capacity of constant volume. Okay, चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं, आप लोग ध्यान दीजिएगा। ओके, चलिए आप लोग सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, चलिए लिखिएगा पहले एट कांस्टेंट वॉल्यूम। ओके, यहाँ पे हेडिंग डालिएगा, यहाँ पे स्टार मार्क कीजिएगा और लिखिएगा at constant volume. Okay, at constant, at constant volume, constant volume पे आप लोगों का क्या होगा formula, Q equal to N C V delta T. Okay, Q equal to N C V delta T हो जाएगा, और कांस्टेंट वॉल्यूम है तो यहाँ पे सी वी आएगा, और कांस्टेंट टेम्परेचर रहता है तो यहाँ पे सी पी आता। तो हम लोग यहाँ पे क्या डी क्यू को लिख सकते, क्यू को लिख सकते हैं डी क्यू, और यहाँ पे हम लोग का एन है और यहाँ है सी वी, और डेल्टा टी को हम लोग लिख सकते हैं D T. N equal to one के लिए हम लोगों का एन इक्वल टू वन लेते हैं तो डी क्यू इक्वल टू जो है वो बराबर होता है सी वी डी टी के बराबर होता है। ओके, तो आप सभी को अगर पता होगा वर्क का फॉर्मूला, तो वर्क का फॉर्मूला मैं अभी थोड़ी देर पहले ही बताई थी आप लोगों का, integration of minus V one से V two P D V होता है आप लोगों का वर्क डन का फॉर्मूला। अगर आप लोगों का कांस्टेंट वॉल्यूम है, वॉल्यूम कांस्टेंट है मतलब आप लोगों का वॉल्यूम कोई चेंज नहीं हो रहा है, तो वॉल्यूम कांस्टेंट है, वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है, तो आप लोगों का वॉल्यूम जीरो है, तो आप लोगों का वर्क डन क्या आ जाएगा, वर्क डन आ जाएगा आप लोगों का जीरो। डी क्यू क्या आया, डी क्यू आया आप लोगों को सी वी डी टी। चलिए फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या है वो लिखिएगा, लिखिएगा by first law of thermodynamics, लिखिए बाय फर्स्ट। देखिए वीडियो को मैं जो वीडियो डालती हूँ उसको आप लोग अगर पूरा पूरा देखते हैं और कमेंट में करते हैं हाँ नेक्स्ट वीडियो चाहिए, नेक्स्ट वीडियो चाहिए, वीडियो खत्म होते ही आप लोग नेक्स्ट वीडियो का डिमांड कर दीजिएगा ताकि मैं आप लोग के लिए जल्दी से वीडियो बना के डाल दूंगी। जब एग्जाम का डेट नज़दीक आएगा उसके बाद बहुत सारे कमेंट आएगा, मुझे पता है, अभी उतना नहीं आएगा। तो देखिए उस समय बोलिएगा तो उस समय उतना जल्दी जल्दी सभी वीडियोज नहीं आ पाएगा, इसलिए आप लोग अभी ही करवा लीजिए क्योंकि अभी मैं फ्री हूँ। By first law of thermodynamics, by first law of thermodynamics क्या है आप लोगों का फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, अगर आप लोगों को याद होगा तो Q equal to U plus Q equal to W plus delta U. Okay, ये है हम लोगों का first law of thermodynamics. Q को क्या लिख सकते हैं, Q को डी क्यू, और W को क्या लिख सकते हैं डी डब्ल्यू, और U को क्या लिख सकते हैं डी यू। तो हम लोग का यहाँ से क्या आएगा, डी क्यू जो था, डी क्यू हम लोग का क्या है, डी क्यू के जगह पे हम लोग लिख सकते हैं सी वी डी टी लिख सकते हैं। ओके, डी क्यू के जगह पे हम लोग सी वी डी टी लिख सकते हैं। डी डब्ल्यू मतलब वर्क डन जो है ये हम लोगों का जीरो है और यहाँ से हम लोगों का डी यू है। तो यहाँ से हम लोगों का डी यू क्या निकल के आता है, तो हम लोगों का यहाँ से डी यू जो है ये निकल के आता है सी वी डी टी। तो चलिए इसको याद रखिएगा। अब हम लोग करेंगे एट कांस्टेंट टेम्परेचर पे क्या होता है। ओके, बाद में हम लोग इसका भी यूज करेंगे। अब देखिए कांस्टेंट वॉल्यूम पे तो देख लिए, अब हम लोग इसी तरीके से कांस्टेंट प्रेशर पे देखेंगे और वहाँ भी हम लोग फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स लगाएंगे और हम लोग आगे बढ़ेंगे। ओके, चलिए अगर आप लोग स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं पेज को पलट रही हूँ। चलिए लिखिए एट कांस्टेंट वॉल्यूम तो हो गया, अब लिखेंगे हम लोग एट कांस्टेंट प्रेशर। वीडियो का लेंथ थोड़ा बड़ा होगा क्योंकि मैं चाह रही हूँ एक ही वीडियो में 2020 का कम से कम ग्रुप ए का सभी क्वेश्चनों को सॉल्व करवाना। एट कांस्टेंट प्रेशर क्या हो जाएगा हम लोगों का, Q इक्वल टू जो है कांस्टेंट प्रेशर पे क्या हो जाएगा N C P delta T, Q को क्या लिख सकते हैं D Q, N equal to अगर हम लोग वन लेते हैं और यहाँ पे सी पी है और डेल्टा टी को हम लोग लिखेंगे डी टी लिखेंगे। ओके, और डी डब्ल्यू क्या हो जाता है, डी डब्ल्यू का फॉर्मूला है पी डी वी। ओके, ये जो हम लोगों का D W equal to P D V है ना, तो ये हम लोग का जो फॉर्मूला है ये कांस्टेंट प्रेशर के लिए। चलिए मैं आप लोग को समझा देती हूँ रफ में। डी डब्ल्यू का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, minus P external into delta V, V one से लेके वी टू। ओके, और ये हम लोग का पी जब कांस्टेंट है तो जो इंटीग्रेशन करते हैं, इंटीग्रेशन करते हैं तो हम लोग का कांस्टेंट टर्म बाहर निकल जाता है, तो हम लोगों का पी बाहर आ गया, तो हम लोग का डी डब्ल्यू जो है वो पी डी वी बनेगा। चलिए by first law of thermodynamics, by first law of thermodynamics क्या है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स आप सभी को याद है, Q equal to W plus delta U। यही है हम लोगों का first law of thermodynamics. Q को क्या लिखेंगे डी क्यू छोटे से चेंज के लिए, W को क्या लिखेंगे डी डब्ल्यू और डेल्टा यू को लिखेंगे D U. D Q equal to हम लोग का क्या हो जाएगा, हम लोग पिछले इक्वेशन में डी क्यू निकाले थे जो कि हम लोगों का आया था सी, डी क्यू यही तो निकाले हैं। Okay, D Q C P D T और डी डब्ल्यू हम लोग का क्या है पी डी वी और D D W P D V है, और डी यू क्या है, हम लोग डी यू निकाले थे, आप सभी को याद होगा थोड़ी देर पहले हम लोग एट कांस्टेंट वॉल्यूम में डी यू निकाले थे। देखिए, और डी यू आप लोग का वही क्यों रहेगा ये मैं आप लोगों को समझाती हूँ। जो आप लोग का इंटरनल एनर्जी होता है ना, ये और सिर्फ और सिर्फ हम लोगों को चेंज करता है किसमें, ये जो टेम्परेचर चेंज होता है तभी हम लोगों का इंटरनल एनर्जी चेंज होता है। हम लोगों का जो आ, इंटरनल एनर्जी होता है ये सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, और हम लोगों को दोनों केस के लिए टेम्परेचर जो है ना वो सेम है। तो डी यू जो होगा एट कांस्टेंट वॉल्यूम और कांस्टेंट प्रेशर दोनों के लिए डी यू का वैल्यू हम लोगों का सेम होगा। तो डी यू का वैल्यू हम लोगों का निकल के आया था C V D T. Okay, internal energy हम लोगों का सिर्फ और सिर्फ सॉरी टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। तो हम लोगों का यहाँ से क्या हो जाएगा, और यहाँ पे हम लोगों का पी डी वी है ना, पी डी वी तो चलिए एक चीज़ मैं आप लोग को यहाँ पे, आप लोग यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ यहीं पे देख लीजिए, पी वी इक्वल टू आप लोगों का क्या होता है, P V equal to N R T होता है। एन इक्वल टू वन लेंगे तो हम लोगों का P V equal to R R T हो जाएगा। और अगर हम लोग इसको पार्शियल डेरिवेटिव करते हैं तो मतलब पी डी वी आ जाएगा और यहाँ से क्या आ जाएगा, वी डी पी आ जाएगा, और ये दोनों तो आर तो कांस्टेंट ही है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, आर डी टी आ जाएगा। ओके, आर कांस्टेंट है और टी के जगह पे आर डी टी आ जाएगा। तो हम लोग का यहाँ से क्या आया, P D V plus V D P equal to R T. और वी डी पी मतलब वॉल्यूम जो चेंज हुआ, ये वॉल्यूम चेंज नहीं हुआ क्योंकि sorry volume at constant pressure है, प्रेशर चेंज नहीं हुआ, तो ये आप लोगों का जीरो हो जाएगा। और यहाँ से आप लोगों का पी डी पी जो है वो निकल के आएगा आर डी टी। ओके, ये कैसे निकल के आया ये समझ में आया। चलिए अगर आप लोगों को क्लियर नहीं दिख रहा होगा अब दिखेगा अच्छे से। P V equal to R T है, हम लोग पार्शियल डेरिवेटिव किए तो मतलब P D V plus V D P equal to R D T. Constant pressure के लिए डी पी जो है वो जीरो हो जाएगा, मतलब छोटे। ओके, तो हम लोग यहाँ से P D P D V equal to R D T आएगा। हम लोग पी डी वी के जगह पे आर डी टी रखेंगे, C P D T equal to P D V के जगह पे हम लोग क्या रखेंगे, R D T plus C V D T रखेंगे। ओके, अब क्या करेंगे, अब हम लोग कुछ नहीं करेंगे, बस हम लोग का प्रूफ हो ही चुका है, बस थोड़ा सा पेशेंस रखने की ज़रूरत है। D T D T D T सभी में कॉमन है, कॉमन निकाल के काट देंगे। तो हम लोग को यहाँ से C P equal to R plus C V आएगा, तो यहाँ से हम लोग का C P minus C V equal to R आ जाएगा। और आप लोग देख सकते हैं क्या प्रूफ करना था, तो आप लोगों को प्रूफ करना था C P minus C V equal to R for ideal gas. तो हम लोग क्या लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे हेंस प्रूव्ड। चलिए आप लोगों को मैं क्या की हूँ अभी 2020 के केमिस्ट्री सब्सिडरी का ग्रुप ए का क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर ए हम लोग सॉल्व कर चुके हैं, ऑप्शन नंबर बी को भी सॉल्व कर चुके हैं। अब चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ओके, देखिए वीडियो का लेंथ बड़ा होगा, मुझे पता है आप लोग एक टाइम में एक बार में ही पूरा वीडियो नहीं देखिएगा, आप लोग बोर होइएगा और वीडियो को छोड़ के चले जाइएगा, लेकिन फिर भी मैं आप लोग को एक ही वीडियो में ग्रुप ए पूरा कंप्लीट करवाने वाली हूँ, तो पेशेंस रख के आप लोगों को देखना ही पड़ेगा, क्योंकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो नहीं बनाना चाहती हूँ, कम से कम वीडियो में पूरा कंप्लीट करवाना चाह रही हूँ। और हाँ, एक रिक्वेस्ट है, वीडियो में जो भी एडवर्टाइजमेंट आएगा उसको प्लीज़ देखिएगा बिना स्किप किए हुए। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर एक क्या है, deduce law of corresponding stage. तो चलिए अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। चलिए अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू का है deduce law of corresponding stage, नहीं देखिए स्टेट होता है यहाँ पे, ये क्वेश्चन में थोड़ा सा है ना मिसप्रिंट है, तो आप लोगों को लॉ ऑफ करस्पॉन्डिंग स्टेट बताना है। तो चलिए हम लोग इसको समझते हैं। पहले मैं आप लोगों को बता दूं ये लॉ ऑफ करस्पॉन्डिंग स्टेट क्या होता है। तो ये जानने से पहले आप लोगों को पता होना चाहिए ये वंडर वाली इक्वेशन क्या होता है। तो वंडर वाली इक्वेशन आप लोग थोड़ा सा देख लीजिए यहाँ पे रफ में, मैं फिर से अच्छे से आप लोगों को लिख के बताऊंगी, थोड़ा सा रफ में समझ लीजिएगा ना, तो फिर मैं जो लिखूंगी ना वो आप लोगों को समझ में आने वाला है। ओके, तो देखिए ये वंडरवाल इक्वेशन क्या होता है, P plus A by V square V minus B equal to R T. Okay, ये वन मोल के लिए वंडरवाल इक्वेशन यही होता है। तो ये जो वंडरवाल इक्वेशन में ए बी और आर जो आता है ना, तो ये है ना गैस के नेचर पे डिपेंड करता है। मतलब वंडरवाल इक्वेशन जो होता है ये किसी पार्टिकुलर गैस के लिए वैलिड होता है। तो हम लोग है ना एक ऐसा इक्वेशन निकालेंगे जिसमें ए बी और आर नहीं आएगा। ओके, तो ए और बी, ए बी आर अगर नहीं आता है तो वो एक जनरल इक्वेशन हो जाता है जो सभी के सभी गैस के लिए वैलिड है। ओके, तो वैसा जनरल इक्वेशन जो सभी गैस के लिए वैलिड होता है ना, वही हम लोगों का कहलाता है लॉ ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग स्टेट। तो चलिए अब हम लोग अच्छे से डिफिनेशन लिखूंगी मैं, दो मिनट आप लोग ध्यान दीजिएगा मैं क्या लिख रही हूँ, कैसे लिख रही हूँ, और फिर आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा। अभी मैं जो बोली हूँ बस वही लिखूंगी। ओके, तो चलिए लिखिए आप लोग। आप लोगों को तो एग्जाम में लिख के ही आना है ना, किसी को समझाना तो है नहीं, तो अब लिखिए आप लोग। वंडरवाल शो डैट, देखिए लिखिएगा आप लोग वंडरवाल, आराम से लिखिए, वंडरवाल शोड डैट इफ, देखिए प्रेशर और वॉल्यूम और टेम्परेचर को हम लोग जो है ना इंटरचेंज करेंगे क्रिटिकल प्रेशर, क्रिटिकल वॉल्यूम और क्रिटिकल टेम्परेचर पे, और उसको चेंज करते हुए हम लोग जो एक जनरल इक्वेशन बनाएंगे ना वही हम लोग का इक्वेशन होता है। तो देखिए लिखिए van der Waals show that if pressure volume and temperature, pressure volume, pressure volume, pressure volume and temperature of a gas, pressure volume and pressure volume and temperature of a gas expressed, देखिए मैं इसका डेरिवेशन करवाऊंगी ना तो ये आप लोग को अच्छे समझ में आएगा। बस ये एक लाइन है, लिख लीजिए। वंडरवाल जो है वो प्रेशर वॉल्यूम और टेम्परेचर को एक्सप्रेस करेगा क्रिटिकल प्रेशर, क्रिटिकल वॉल्यूम और क्रिटिकल टेम्परेचर में। तो लिखिएगा terms, temperature of a gas expressed in terms of its, in terms, in terms of its critical pressure. और हाँ, एक रिक्वेस्ट है, इतने मेहनत से मैं वीडियो बना रही हूँ तो अपने सभी फ्रेंड्स के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, ये मत सोचिएगा आपके फ्रेंड्स का भी अच्छा मार्क्स आ जाएगा तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, ऐसा नहीं, ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा, सभी को शेयर कीजिएगा। Its critical pressure, critical volume and critical temperature. Okay, critical volume, critical pressure and critical temperature. तो we can obtain an important general, okay, हम लोग इससे एक जनरल इक्वेशन फाइंड करेंगे जिसको हम लोग प्रिंसिपल ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग स्टेट के नाम से जानते हैं। तो आप लोग लिख सकते हैं यहाँ पे we, we can obtain, we can obtain an important, important generalization called the principle of corresponding state. Okay, called the principle of, called the principle of corresponding state. चलिए अब हम लोग इसका डेरिवेशन देखेंगे, ये क्या होता है। हम लोग यहाँ पे क्या लिखे हैं ये मैं आप लोगों को समझाती हूँ। हम लोग जो है ना वो क्या करते हैं बेसिकली, ये देखिए हम लोग रिड्यूस प्रेशर और रिड्यूस वॉल्यूम और रिड्यूस टेम्परेचर पता करेंगे। Okay, reduce pressure, reduce volume और रिड्यूस टेम्परेचर, ये हम लोगों का क्या होता है, ये हम लोगों का होता है actual pressure, actual pressure upon critical pressure, actual volume upon critical volume, और यहाँ पे आर होगा। ओके, रिड्यूस टेम्परेचर है और actual temperature upon critical temperature. Okay, ये हम लोगों का रिड्यूस प्रेशर, रिड्यूस वॉल्यूम और रिड्यूस टेम्परेचर का फॉर्मूला है। और ये जो रिड्यूस प्रेशर, रिड्यूस वॉल्यूम और रिड्यूस टेम्परेचर जो होता है ना, ये हम लोगों का यूनिटलेस होता है। यूनिटलेस कैसे होता है, अगर आप लोग समझना चाहते हैं तो समझ लीजिए। ऊपर भी प्रेशर है, नीचे भी प्रेशर है, तो आप लोग सेम यूनिट का जब डिवाइड कीजिएगा तो आप लोगों को यूनिटलेस ही आएगा। तो आप लोगों का इसका जो यूनिट होता है ये सभी का यूनिटलेस होता है। तो यहाँ से मैं आप लोगों से पूछूंगी पी का वैल्यू, तो आप लोग क्या बताइएगा, P R into P C. यहाँ से वी का पूछूंगी तो V R into V C, और यहाँ से टी पूछूंगी तो आप लोग बोलिएगा T R into T C. Okay, ये हम लोग का एक्चुअल प्रेशर है, एक्चुअल वॉल्यूम है, एक्चुअल टेम्परेचर है। देखिए आप लोग अगर बहुत सारा बुक देखते होंगे तो मैं बहुत सारा बुक में पढ़ी हुई हूँ, तो बहुत सारे बुक में इस टाइप से दिया रहता है, और बहुत सारे बुक में जो है ना ये जो रिड्यूस प्रेशर है इसके जगह पे हम लोग पाई का यूज करते हैं, रिड्यूस वॉल्यूम जो है इसके जगह पे हम लोग क्या यूज करते हैं, इसके जगह पे हम लोग फाई का यूज करते हैं, और रिड्यूस टेम्परेचर जो है इसके जगह पे हम लोग थीटा का यूज करते हैं। तो आप लोग कुछ भी कर सकते हैं, आप लोग पे डिपेंड करता है। तो हम लोग यही देखते हैं। ओके, जब आगे होगा तो हम लोग इसके जगह पे ये इंटरचेंज कर देंगे। बस आप लोग को बता दी, क्योंकि आप लोग अगर बुक में देखिएगा कुछ और तो आप लोग कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, इसलिए मैं बता दी। इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं, पी आर को, पी आर को हम लोग पढ़ते हैं, पी आर को हम लोग पढ़ते हैं रिड्यूस प्रेशर, पी आर को हम लोग पढ़ते हैं रिड्यूस प्रेशर, वी आर को हम लोग पढ़ते हैं reduce volume, okay reduce volume, और हम लोग टी आर को क्या पढ़ते हैं, रिड्यूस टेम्परेचर। अभी हम लोग इसका डेरिवेशन देखेंगे, आप लोग बस देखते रहिए। और हम लोग पी आर रिड्यूस प्रेशर को बहुत सारे जगह पाई लिखा हुआ रहता है, और वॉल्यूम के जगह पे फाई लिखा रहता है, और टेम्परेचर के जगह पे थीटा लिखा हुआ रहता है। ये भी मैं आप लोगों को बता दी। चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, ये जो हम लोग पी, वी और सी का जो वैल्यू निकाले हैं रिड्यूस प्रेशर और क्रिटिकल प्रेशर के रिलेट करके। ओके, तो ये हम लोग वंडर वाली इक्वेशन में रखेंगे क्योंकि हम लोगों का मेन पर्पज क्या है, हम लोगों का मेन पर्पज है जो वंडर वाली इक्वेशन मैं आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताई क्या था वंडर वाली इक्वेशन। चलिए एक बार और देख लीजिए ताकि आप लोग को अच्छे से याद रहेगा। P plus A by V square V minus B equal to R T. तो हम लोग यहाँ पे जो हम लोग का P, V और T के जगह पे हम लोग ये सभी सब्स्टिट्यूट करेंगे ताकि हम लोग को बस यही आप हम लोग का पर्पज है, A और B और R को हटा देना है क्योंकि हम लोग का एक जनरल इक्वेशन पता कर लेना है जो कि सभी गैस के लिए वैलिड होना चाहिए। तो चलिए लिखिए, क्या लिखिएगा, substituting these value in van der Waals equation for one mole of a gases. चलिए लिखिए सब्स्टिट्यूटिंग, सब्स्टिट्यूटिंग देखिए आप लोग थोड़ा सा समझने पे ध्यान दीजिए क्योंकि ये थोड़ा सा डेरिवेशन टाइप का है, अगर रट लीजिएगा तो एग्जाम के दिन तो ऐसे भी भूल ही जाना है, तो कोई मतलब ही नहीं है वीडियो देखने का, इसलिए आप लोग समझने पे ध्यान दीजिए आखिर बेसिकली करना क्या है। अगर भूल भी जाते हैं तो आप लोग खुद से डिराइव कीजिएगा। ओके, ऐसे भी एग्जाम आप लोगों का सब्जेक्टिव होने वाला है, मैं आप लोगों को कन्फर्म कर रही हूँ, आप सभी का एग्जाम सब्जेक्टिव होगा, सब्जेक्टिव होगा, सब्जेक्टिव होगा, तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है सब्जेक्टिव पढ़ाई कीजिए। ओके, ये मत सोचिए एग्जाम ऑब्जेक्टिव होगा तो पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव तो बहुत ही सिंपल होता है ना, तो उसमें पढ़ने की कोई जरूरत है ही नहीं। Substituting these value in van der Waals equation, substituting these value in van der Waals equation for one mole of a gases, for one mole of a gases. तो आप लोग हाँ प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा, और अगर आप लोग का कोई भी कॉलेज ग्रुप होगा ना तो उसमें वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी स्टूडेंट क्वेश्चन बैंक का सोल्यूशन आसानी से फाइंड कर सके। और मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग क्वेश्चन बैंक मार्केट से बाय करने जाइएगा तो आप लोगों को सिर्फ उसमें क्वेश्चन ही मिलेगा, उसका आंसर नहीं मिलेगा। ओके, चलिए देखिए, तो अब हम लोग क्या करेंगे, वंडर वाली इक्वेशन में इसको सब्सिट्यूट करेंगे। तो हम लोग का वंडर वाली इक्वेशन क्या है, P plus A by V square है। ओके, एक बार लिख लीजिए, P plus A by V square V minus B equal to R T. P के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, P R P C. Okay, और प्लस पी आर के जगह पे हम लोग पाई भी लिख सकते हैं। पी आर की जगह पे बेसिकली हम लोग पी आर की जगह पे पाई भी लिख सकते हैं। आप लोग बहुत ज़्यादा इक्वेशन दिखिएगा तो पाई के फॉर्म में रहेगा ये लॉ ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग स्टेट जो है ना वो। ओके, और इसको रिड्यूस इक्वेशन ऑफ स्टेट के नाम से भी जानते हैं। तो ये पी आर कितना जगह पाई भी लिखा हुआ रहेगा, हम लोग पी आर ही लेके चलेंगे। ए वी क्या है हम लोग का, वी आर वी सी का होल स्क्वायर, और यहाँ से क्या आ जाएगा, वी हो जाएगा हम लोग का V R V C minus B, और यहाँ आर है और टी के जगह पे क्या होगा, T R T C. Okay, अब क्या करना है हम लोगों को, अब ध्यान दीजिए आप लोगों को क्या करना है।
अब हम लोगों को, आप सभी को अगर पता होगा तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो ध्यान दीजिए। क्रिटिकल प्रेशर जो होता है ना, क्रिटिकल प्रेशर, इसका वैल्यू हम लोग का होता है A upon twenty seven B square. Critical volume जो होता है इसका वैल्यू होता है थ्री बी, और क्रिटिकल टेम्परेचर जो होता है इसका वैल्यू होता है eight A upon twenty seven R B. तो अब हम लोगों को करना है ये जो क्रिटिकल प्रेशर है और क्रिटिकल वॉल्यूम है और क्रिटिकल टेम्परेचर है, तो इसमें हम लोग करेंगे सब्स्टिट्यूट। तो चलिए देखिए, पी आर है और पी सी की जगह पे क्या लिखेंगे, A upon twenty seven B square, और यहाँ पे प्लस ए है और यहाँ पे हो जाएगा वी आर का स्क्वायर और वी सी जो है इसका स्क्वायर क्या हो जाएगा, थ्री बी का स्क्वायर, और यहाँ पे है वी आर, वी सी क्या है थ्री बी माइनस है बी और ए है आर टी आर और टी सी के जगह पे हम लोग लिखेंगे eight A upon twenty seven R B. Okay, दिखाई दे रहा है अच्छे से। चलिए अब पेज को पलटती हूँ और वहाँ पे इसको अच्छे से सॉल्व करते हैं। चलिए यहाँ पे मैं फिर से लिखती हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से समझा सकूँ। ओके, हम लोग क्या किए हैं, पी सी, वी सी और टी सी का वैल्यू जो है वो इक्वेशन वन में रखे हैं। तो हम लोग को क्या आया था, तो हम लोगों का देखिए मैं एक बार फिर से लिख देती हूँ ताकि आप लोगों को सही से दिखाई देगा। P R P C plus A upon V R का स्क्वायर वी सी का स्क्वायर, और यहाँ पे हम लोग का क्या था, V R V C minus B equal to R times of T R T C. हम लोग यहाँ पे एक स्टेप मैं लिख देती हूँ क्योंकि ये स्टेप का मार्क्स मिलता है एग्जाम में। Okay, substituting values of substituting value of P C, V C and T C in equation one, in equation one we get. अगर सभी पाँच साल का क्वेश्चन बैंक चाहते हैं तो आप लोग को प्लीज़ कम से कम अपने पांच फ्रेंड्स के पास ज़रूर इस चैनल के बारे में बता दीजिएगा। Substituting values of P C, V C and T C in equation one we get. तो हम लोग को क्या मिलेगा यहाँ से, A P R upon twenty seven B square. जैसा कि मैं आप लोगों को बताई हूँ क्रिटिकल प्रेशर का value A upon twenty seven B square होता है, और यहाँ पे है प्लस ए वी आर का स्क्वायर वी सी का स्क्वायर क्या होता है, वी सी होता है थ्री बी, मतलब इसका स्क्वायर हो जाएगा आप लोगों का नाइन बी स्क्वायर, और यहाँ से आप लोगों का वी आर है और यहाँ पे है three B minus B equal to R T R eight A upon twenty seven R B. अब चलिए कॉमन लीजिए, तो हम लोग यहाँ से क्या कॉमन ले सकते हैं, A by B square common ले लेंगे, तो यहाँ बचेगा P R upon twenty seven, और यहाँ से ए बाई बी स्क्वायर लेते हैं तो one upon nine V R square, और यहाँ से हम लोग बी कॉमन लेंगे तो हम लोग को बचेगा वी आर माइनस वन, और यहाँ से कुछ कॉमन ले सकते हैं क्या, यहाँ से है हम लोगों का आर है, आर है, टी आर है, एट ए है। ओके, अब दिख रहा होगा अच्छे से, आर है, टी आर है, एट ए है, अपॉन ट्वेंटी सेवन आर बी है। अब क्या करेंगे, चलिए कुछ काटने वाला है तो इसको काटिए अच्छे से। यहाँ ए हटाइए, ए हटाइए, ओके। यहाँ से बी से एक बी गया, यहाँ एक बी से एक बी गया, ओके। और कुछ तो नहीं है काटने वाला, देख लीजिए कहीं काटने वाला है कुछ तो उसको काट देंगे। ये आर से ये आर गया। अब हम लोग करेंगे क्या, ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करके इसको करिए कीजिए सॉल्व। ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे पी आर बचेगा और यहाँ पे क्या बचेगा, थ्री बचेगा, ओके। और अपन बचेगा वी आर स्क्वायर, और क्या बचेगा यहाँ पे तो वी आर माइनस वन है, थ्री से और देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग कुछ गड़बड़ तो नहीं किए हैं। और यहाँ पे तो सीधा एट टी आर बचेगा, ओके। और यहाँ पे आप लोगों को क्या बच जाएगा, यहाँ पे हम लोग का थ्री जो है तो वो तो थ्री तो रहेगा ही, थ्री कहाँ से गायब हो गया, ओके। तो हम लोग का यहाँ से three V R minus one equal to this बचा। तो ये हम लोग का जो आया क्या आया, P R plus three by V R square three V R minus one equal to eight T R. यही हम लोगों का क्या है, इसी को हम लोग किस नाम से जानते हैं, लॉ ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग स्टेट से। कैसे मैं आप लोगों को बता दी, इसी को ना, इसी को उस नाम से जानते हैं। तो मैं आप लोगों को क्या शुरू में ही समझाई थी, शुरू में ही यही समझाई थी हम लोगों का ए और बी, ये ए और बी क्या होता है, ए और बी होता है van der Waals constant, okay. A B और आर हम लोगों का नहीं होना चाहिए इक्वेशन में, जनरल इक्वेशन में। तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं ए बी और आर तीनों के तीनों नहीं है, तो हम लोग बोल सकते हैं ये हम लोगों का जनरल इक्वेशन हो गया। तो हम, और मैं आप लोगों को क्या बताई थी, आप लोग यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं, क्रिटिकल, अ, रिड्यूस प्रेशर की जगह पे हम लोग, मैं आप लोग को पाई बताई थी थ्री, और वी आर की जगह पे क्या बताई थी फाइव का स्क्वायर, और वी आर के जगह पे बताई थी फाइव माइनस वन, और यहाँ पे आप लोगों को बताई थी एट थीटा। तो आप लोग ये वाला फॉर्म जो है ना, ये भी बहुत जगह आप लोगों को यही ज़्यादातर देखने को मिलता है, तो आप लोग इसको भी देख लीजिए, ओके। और आप लोगों का यही आ जाता है लॉ ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग स्टेट। चलिए ये इक्वेशन देख के हम लोग क्या बोल सकते हैं, ये लिखिए, हम लोग बोल सकते हैं इक्वेशन, दिस इक्वेशन क्या लिखिएगा आप लोग देखिए, this equation involves, this equation involves neither A B and R. चलिए लिखिए, neither, neither R nor the van der Waals constant A and B, okay, van der Waals constant A and B, hence it is, hence it is a general of, hence it is a general of applicable to all substance. मतलब ये एक जनरल इक्वेशन हो गया जो कि सभी सब्सटेंस के लिए एप्लीकेबल होगा। General of, general equation applicable for, applicable for all substance. Okay, चलिए दो लाइन और लिखिए और हम लोग करेंगे इसको समाप्ति। इसको लिखिएगा, it follows from the equation, it follows, it follows from the equation, it follows from the equation if two or more substance have the, if two, if two or, it follows from the equation of two or more substance, two or more substance have the, have the same reduced temperature, have the same। देखिए मेरे कहने का मतलब क्या है, अगर आप लोगों का सेम रिड्यूस टेम्परेचर हो और सेम रिड्यूस प्रेशर हो तो हम लोग जो निकालते हैं सेम रिड्यूस वॉल्यूम, वही हम लोगों का होता है लॉ ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग स्टेट। तो यही मैं आप लोगों को लिखवा रही हूँ। It follows from the equation if two or more substance have the same reduce temperature and the same reduce pressure and, and the same, and the same reduce pressure, they would have the, मतलब they would have the same reduced volume, they would have the same, same reduced volume. This statement is known as principle of corresponding state. Okay, this, this statement of prince, this statement of principle, this statement is called principle of corresponding state. Okay, just wait, this statement is principle of corresponding, corresponding state. Okay, और हम लोग इसको क्या बोलते हैं, और जो ये सब्सटेंस, जिस सब्सटेंस को फॉलो किया जाता है उसको बोलते हैं हम लोग corresponding, this substance are said to be corresponding state. Okay, these substance are, this substance are said to be corresponding state. चलिए मैं आप लोगों को एक बार अच्छे से समझाती हूँ सब कुछ, टेंशन मत लीजिए। और को अगर नहीं समझ में आता है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो बताऊंगी तो उसमें और अच्छे तरीके से समझा सकूंगी। देखिए हम लोग क्या कर रहे थे, हम लोग पढ़ रहे थे अभी deduce law of corresponding state. हम लोगों को जो लॉ ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग स्टेट है, मतलब ये जो इक्वेशन है ना लॉ ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग स्टेट का यही इक्वेशन है, तो इसी इक्वेशन को हम लोगों को करना था डिराइव। ओके, ये हम लोग ये इक्वेशन कैसे डिराइव किए, हम लोग वंडरवाल इक्वेशन में जो हम लोग का पी वी सी है उसको हम लोग क्रिटिकल प्रेशर, क्रिटिकल वॉल्यूम और क्रिटिकल टेम्परेचर के फॉर्म में उसको रख के हम लोग इसको डिराइव किए, क्योंकि हम लोग जो वंडरवाल इक्वेशन था ना वो ए बी आर ये तीनों जो वंडर वाली इक्वेशन था उसमें ए बी और आर इन्वॉल्व होता था, जिसकी वजह से वो किसी भी पार्टिकुलर गैस के लिए ही वैल्यू वैलिड था। तो हम लोग को एक ऐसा इक्वेशन डिराइव करना था जो सभी गैस के लिए वैलिड हो। तो हम लोग इस टाइप से इसी ए बी और आर को गायब करते हुए एक इक्वेशन बनाया है और इसी इक्वेशन को हम लोग जानते हैं लॉ ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग स्टेट के नाम से। कैसे डिराइव किया आप सभी देखें। वंडर वाली इक्वेशन में हम लोग पी वी और सी को अलग उसको चेंज कर दिए हैं और हम लोग कर लिए हैं इसको डिराइव, और बहुत ही बेहतरीन तरीके से डिराइव की हूँ। मुझे नहीं लगता आप लोग को प्रॉब्लम हुआ होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए, हम लोग क्या कर रहे थे, हम लोग कर रहे हैं अभी केमिस्ट्री सब्सिडरी 2020। ओके, देख सकते हैं आप लोग 2020 का केमिस्ट्री सब्सिडरी का बिहार यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन बैंक को कर रहे हैं सॉल्व, जिसमें मैं आप लोगों को ग्रुप ए का ये, ये समझाई, ये समझाई। ओके, सारा का सारा डेरिवेशन ही था। अगर आ, आप लोग रटन मतलब कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो सोचते हैं रट के पास कर जाइएगा, तो रट के पास नहीं कर सकते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू का बी क्या है, give the give the physical significance of van der Waals constant A and B और मेंशन देयर यूनिट। तो मैं मुझे आप लोगों को वंडरवाल कांस्टेंट ए और बी का फिजिकल सिग्निफिकेंस बताना है और हम लोगों का इसका यूनिट बताना है। और उसके बाद हम लोगों को क्या है, इसमें से पांच पॉइंट दिया हुआ है, इसमें से कोई भी तीन का आप लोगों को बताना है उसके बारे में अच्छे से। तो देखिए मैं आप लोगों को बता दूं, मैं आप लोगों को पांचों बताऊंगी क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है कि इसे यही पांच का पांच सेम आप लोगों के एग्जाम में रिपीट करेगा। इसमें से एक भी आ सकता है और दो कहीं और से ले लेगा, कुछ भी पूछ सकता है। तो हम लोग ये पांचों को देखेंगे, लेकिन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे क्योंकि इस वीडियो का लेंथ बहुत बड़ा हो चुका है। तो हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में ऑप्शन नंबर बी और थ्री का ये पाँचों सॉल्व करेंगे, फिर हम लोगों का ग्रुप बी का सॉल्यूशन आएगा। ये वीडियो आप लोग को पसंद आया या नहीं मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और हाँ कमेंट सेक्शन में बोलिएगा नेक्स्ट पार्ट जल्दी अपलोड किया जाए। ओके, आपके कमेंट का मैं वेट करूंगी, आप लोग के कमेंट के बाद ही मैं आप लोग के लिए नेक्स्ट पार्ट अपलोड कर दूंगी बना के। तो ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thanks for watching my video and thanks for coming Supriya education. आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया या नहीं ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। ओके, और हाँ एक तो रिक्वेस्ट मैं हमेशा करूंगी आप लोगों से, मेरा कोई भी वीडियो आएगा तो आप लोग उसको क्लिक करके एडवर्टाइजमेंट को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए हुए। उसके बाद अगर वो आपके मतलब का होगा तो उस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, अगर वो आपके मतलब का नहीं होगा तो आप लोग उसको छोड़ के जा सकते हैं। ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखिएगा और पढ़ाई करते रहिएगा।